Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे वर्ग और आयत, यानी कि आपको जो डिफरेंट डिफरेंट आकृतियां दे दी जाती हैं उसमें पूछेगा कि वर्ग कितने हैं या फिर पूछेगा आयत कितने हैं। तो पहला प्रश्न यहां पर लिखा पूछ रहा है कितने वर्ग हैं, यहां, यहां कितने वर्ग हैं पूछ रहा है, आकृति दे दी गई है और पूछ रहा है यहां कितने वर्ग हैं। तो वर्ग निकालने के लिए आप बड़ी बड़ी आकृतियों में काउंट करोगे तो भूल जाओगे, ट्रिक काम करेगी। और वो ट्रिक क्या है? ट्रिक ये है कि आप पहले इनको गिन लो, एक दो तीन, एक दो तीन। जब आपने कॉलम को गिना तो तीन, रो को गिना तो तीन, यानी कि थ्री इंटू थ्री है भाई ये, यानी कि बराबर है three into three, two into two या फोर इंटू फोर होगा तो बराबर है। जब बराबर होगा तो क्या तरीका है, एक तरफ की सभी संख्याओं का आप वर्ग कर दीजिए, एक तरफ की सभी संख्याओं का वर्ग कर दीजिए, ठीक है, एक तरफ की सभी संख्याओं का। तो मैं एक का वर्ग करूंगा एक प्लस दो का वर्ग करूंगा चार प्लस तीन का वर्ग करूंगा नौ, जोड़ दूंगा सबको, नौ और चार तेरह, तेरह में एक जोड़ूंगा चौदह, यानी कि कितने वर्ग हो जाएंगे भाई, चौदह वर्ग हो जाएंगे। इसमें ये आपका आंसर हो गया चौदह वर्ग, पहला ऑप्शन सही जवाब है, ठीक है। जब आपका सेम टू सेम रहेगा, यानी कि थ्री इंटू थ्री रहे, two into two, four into four, five into five रहेगा, तो एक तरफ की सभी संख्याओं का वर्ग करके उनको ऐड कर लो। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है यहां कितने वर्ग हैं। यहां पर आपके पास एक और आकृति है, पूछ रहा है कितने वर्ग हैं, एक दो तीन चार, पहले इसे कॉलम वाइज गिन लूंगा, फिर रो एक दो थ्री फोर, यानी कि यह भी चार इंटू चार का है। पहले क्वेश्चन में मैंने बता दिया अगर थ्री इंटू थ्री रहे, फोर इंटू फोर या फाइव इंटू फाइव रहे, बराबर जब रहे तो एक तरफ की सभी संख्याओं का आप वर्ग कर दीजिए, बस सवाल खत्म हो जाएगा, समझ लो। एक तरफ की सभी संख्याओं का मैं वर्ग कर दे रहा हूं, तो एक का वर्ग एक, दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ और चार का वर्ग सोलह। तो एक और चार पांच, पांच और नौ चौदह, चौदह में जोड़ेंगे सोलह तो ये हो जाएगा आपका तीस, यानी कि इस आकृति में कितने वर्ग हो जाएंगे तीस, जो कि हमारे थर्ड ऑप्शन में। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला सवाल है यहां कितने वर्ग हैं। अब देखिए यहां पे कितने वर्ग हैं, सवाल का टाइप चेंज हो गया है। कैसे चेंज हो गया, एक दो, एक दो तीन, ये चेंज हो गया। थ्री इंटू थ्री नहीं है, फोर इंटू फोर भी नहीं है, ये टू इंटू थ्री है, ठीक है, सेम नहीं है ये। जब सेम नहीं रहता है तब वर्ग कैसे निकालते हैं वो सीख लीजिए, क्योंकि सेम का तो आपने सीख लिया, थ्री इंटू थ्री रहे, फोर इंटू फोर रहे तो एक तरफ की संख्याओं का वर्ग कर लेंगे, लेकिन जब सेम ना रहे तब का भी सीखिए। तो तब का क्या है मैं बता रहा हूं, आपने ऐसे गिना, बड़ी संख्या आई दो, आपने ऐसे गिना, बड़ी संख्या ही तीन, दोनों का करो भाई मल्टीप्लाई, दो त्रिक का छह आ गया, छह ऑप्शन में नहीं है, अभी आंसर नहीं आया। हमें यह मल्टीप्लाई जब तक करना है जब तक एक नहीं आ जाता, यानी कि दो में से एक कम करूंगा एक और तीन में से एक कम करूंगा दो, दो एक कम दो, अब जोड़ दो छह और दो आठ। सबसे बड़ी संख्या लो इधर से, सबसे बड़ी संख्या लो इधर से, दोनों का मल्टीप्लाई कर दो, आंसर आ गया। अभी आंसर नहीं आया, दोनों का मल्टीप्लाई कर दिए, जो संख्या आई है उनमें से एक कम करके मल्टीप्लाई करना है दोनों में से, जब तक करना है जब तक एक तरफ कहीं भी एक ना आ जाए तब तक करना भाई, ठीक है। यानी कि यहां पे तो हमारा आठ आ गया, बिल्कुल सही जवाब। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला सवाल है यहां कितने वर्ग हैं, उसने पूछा यहां कितने हैं। चलिए गिन लेते हैं, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पांच। अब ये फोर इंटू फोर नहीं है, ये तो फाइव इंटू फोर है। फोर इंटू फोर होता तो एक तरफ की संख्याओं का वर्ग कर लेते जब सेम रहता है। अब सेम नहीं है, जब सेम नहीं है तो मैंने क्या बताया अभी कि इस तरफ से बड़ी वाली संख्या ले लो चार है, इस तरफ से बड़ी वाली संख्या ले लो पांच है, दोनों का मल्टीप्लाई करो, चार पंजे बीस। मल्टीप्लाई जब तक करना है जब तक एक ना आ जाए, यानी कि चार में से एक कम करूंगा तीन, पांच में से एक कम करूंगा चार, दोनों का मल्टीप्लाई तीन चौके बारह, फिर एक कम करूंगा दो, फिर इधर से एक कम करूंगा तीन, दो तिरिक का छह, फिर एक कम करूंगा एक, फिर एक कम करूंगा दो, दो एक कम दो, यानी कि एक तरफ अब एक आ गया। अब वह एक तरफ जब एक आ गया वहीं रुक जाना है, ठीक है, वहीं रुक जाना। अब जोड़ लो बीस और बारह बत्तीस, बत्तीस में छह जोड़ो अड़तीस, अड़तीस में दो जोड़ो चालीस, कितना आंसर आ गया भाई चालीस, जो कि डी ऑप्शन में। ये सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। कर लोगे अब तो समझ में आ गया ना। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है यहां कितने आयत हैं। इस बार वो आयत पूछ रहा है, वर्ग नहीं पूछ रहा, आयत पूछ रहा है। तो आयत के लिए सेम तरीका है, यानी कि थ्री इंटू थ्री रहे, फोर इंटू फोर रहे, या फिर सेम ना भी हो, चार इंटू पांच हो, तीन इंटू फोर हो, सेम हो चाहे ना हो, उसके लिए एक ही तरीका है। एक दो तीन, एक दो तीन, एक तरफ की सभी संख्याओं का योग करो, एक और दो तीन और तीन छह हो गया भाई, इधर का योग, एक और दो तीन और तीन कितना हो गया छह हो गया, इधर का भी योग, यानी कि कॉलम का योग छह, रो का योग भी छह, दोनों का कर दो भैया मल्टीप्लाई, कॉलम और रो के जो संख्या आई है दोनों का मल्टीप्लाई करो, छह और छह छत्तीस हो जाएगा भाई। सवाल का सही जवाब आ गया। अब यह तरीका आपका चाहे थ्री इंटू थ्री हो चाहे ना हो, ये सभी में काम करता है आयत में, इस आकृति में, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है यहां कितने आयत हैं। उसने पूछा यहां कितने आयत हैं भाई, गिनो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक और दो तीन और तीन छह चार दस, इधर भी दस आ जाएगा। तो मैंने क्या बोला, दोनों संख्याओं का इनका मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि दस गुने दस कितने आयत, सौ आयत।
यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो गया आपका। चलिए अब देखेंगे अगला सवाल। अगला सवाल है, यहां कितने आयत हैं? एक दो, एक दो तीन। यहां पे सेम नहीं है, पिछले दो क्वेश्चन हमने देखे जहां पर सेम था, थ्री इंटू थ्री या फोर इंटू फोर था, यहां पर टू इंटू थ्री है। तो आयत में लॉजिक सेम रहता है, एक तरफ के कॉलम को गिन लो, एक तरफ की रो को गिन लो, योग कर लो। एक और दो तीन हो जाएगा, एक और दो तीन और तीन कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा भैया। अब दोनों का इनका मल्टीप्लाई कर दो, सेम लॉजिक है, यानी कि छह मल्टीप्लाई थ्री, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दो, छह इंटू थ्री अट्ठारह। आपके सवाल का सही जवाब सी ऑप्शन आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब हो गया। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, यहां कितने आयत हैं? एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पांच। आयत में सेम फॉर्मूला रहता है, सेम टेक्निक है, इधर का योग कर लो, इधर का योग कर लो, मल्टीप्लाई कर दो दोनों का। एक और दो तीन और तीन छह चार दस, एक और दो तीन और तीन छह चार दस पांच पंद्रह। इस दस का इस पंद्रह का आपस में दोनों का मल्टीप्लाई, पंद्रह मल्टीप्लाई दस हो जाएगा एक सौ पचास। ये आपके सवाल का सही जवाब है एक सौ पचास, यानी कि डी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो गया। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, यहां कितने वर्ग हैं? वर्ग पूछ रहा है भाई, वो वर्ग पूछ रहा है कितने वर्ग हैं वो बताना है। चलिए मैं आपको एक छोटा सा वर्ग बना के दिखा देता हूं, ये ठीक है, इस तरीके की कोई आकृति है ऐसी, तो उसमें क्या वर्ग बनते हैं? एक दो तीन चार, चार छोटे छोटे हो गए और एक हो गया ये बड़ा वाला मिला के पांच, यानी कि इस तरीके की आकृति में पांच वर्ग बनते हैं। अब इस तरीके की आकृति देखिए कहां ये रही, एक दो तीन चार और ये बड़ा वाला मिला के पांच, यानी कि ये वाली आकृति पांच बनाएगी। इसके बाद में जैसे ही दूसरी आकृति की तरफ बढ़ेंगे इस वाली का, तो एक दो तीन चार और ये बड़ा वाला, यानी कि पांच ये बनाइए भाई। और इससे बड़ी वाली की तरफ बढ़ेंगे तो देखिए एक ये वाला और एक ये वाला, ऐसे ही तीसरा ये, चौथा ये, और बड़ा वाला मिला के पांच, यानी कि ये बड़ा वाला भी पांच बनाएगा। तो पांच पांच दस पांच पंद्रह, कितने बनेंगे भाई वर्ग? पंद्रह ही बनेंगे। पहला ऑप्शन सही जवाब है आपके सवाल का। समझ में आ गया ना इस तरीके की आकृति को कैसे सॉल्व करना है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यहां कितने वर्ग हैं? इस प्रश्न में पक्का आप गलती करोगे, मुझे मालूम है पक्का गलती करोगे। कितने वर्ग हैं कमेंट करके मुझसे पहले बता सकते हो तो बता दीजिए, लेकिन मैं क्या कह रहा हूं, पक्का गलती करोगे इसमें आप। कैसे गलती करोगे सीख लीजिए तरीका। चलिए तरीका यह है, आपको ये तो मैंने बता दिया है कि एक, दो, तीन, चार और ये बड़ा वाला मिला के पांच, यानी कि इस तरीके की आकृति में कितने बनते हैं? पांच बनते हैं, पांच बनते हैं ना। लेकिन इस पांच से पहले देखिए क्या हो रहा है इसमें। देखिए इस पांच से पहले एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार बनने की नहीं बने? फोर इंटू फोर बन रहा है कि नहीं बन रहा? भाई देखिए मैंने आपको सबसे पहले यही बताया था, एक, दो, तीन और ये चार, इधर चार, एक, दो, तीन, चार, ठीक है, फोर इंटू फोर बन रहा है। यानी कि वर्ग में जब समान रहे, थ्री इंटू थ्री रहे या फोर इंटू फोर रहे, तो एक तरफ की संख्याओं का वर्ग कर लेते हैं। मैंने आपको बताया था, बताया था कि नहीं? मैंने बोला था आप गलती करोगे। अब इनका वर्ग कर लो, एक का वर्ग एक, दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ, चार का वर्ग सोलह, कितना हो गया? तीस हो गया इनका एडिशन, तीस हो गया ना। अभी आंसर नहीं आया, तीस हो गया। अब ये जो बना रहे हैं पांच, पांच ये वाला बनाएगा, पांच ये वाला बनाएगा, पांच ये वाला बनाएगा, पांच ये वाला बना रहा है, पांच ये वाला, यानी कि बीस और बन रहे हैं, बीस और जोड़ दो, पचास बनेंगे इसमें। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। भाई ये जो मैंने निकाला ये तो इसका पूरे पूरे का निकाला ना, ये छोटे छोटे थोड़ी नहीं गिने, ये तो बाद में गिने जा रहे हैं। पांच ये बनेंगे, पांच यहां बनेंगे वर्ग, पांच यहां बनेंगे और पांच यहां, बीस और बनेंगे, टोटल हो जाएंगे पचास। अब आप मुझे कमेंट में बता दीजिए कितने बच्चों का आंसर बिल्कुल सही आया था। ठीक है, आज के वीडियो में इतना ही। भाई लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, लाइक और शेयर जरूर करें। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।